बिहार में इस साल के अंत तक विधानसभा चुनाव होने हैं। राजनीतिक पार्टियां हरकत में आ चुकी हैं। इसी माहौल में हम बताते हैं आपको बिहार राजनीति से जुड़ी कुछ खास बातें। बिहार से निर्वाचित सांसद दंपतियों के बारे में आज हम बता रहे हैं। अब तक बिहार से संसद में कौन कौन पति पत्नी सांसद बनकर गए हैं। पहला, ठाकुर जुगल किशोर सिन्हा 1953 में देश के पहले Lok Sabha के लिए सांसद चुने गए। कांग्रेस के टिकट पर मुजफ्फरपुर उत्तर पश्चिम कंस्टिट्यूएंसी से जीत दर्ज की। जिस कंस्टिट्यूएंसी से उन्होंने जीत दर्ज की वो अभी शिवहर है। उनकी पत्नी राम दुलारी सिन्हा ने 1962 में पटना से Lok Sabha के लिए निर्वाचित हुई। इसके बाद वो 1980 और 84 में शिवहर से Lok Sabha सांसद निर्वाचित हुई। दूसरा, चंद्रशेखर सिंह, जो 1983 से 85 तक बिहार के 16वें मुख्यमंत्री भी रहे। इन्होंने 5 बार Lok Sabha चुनाव जीता। इनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी मनोरमा सिंह 1986 के बाई इलेक्शन में जीतकर सांसद निर्वाचित हुई। तीसरा, दिग्विजय सिंह बांका से 1998, 99 और 2009 में Lok Sabha सांसद रहे। वहीं 1990 और 2004 में राज्यसभा सांसद चुने गए। इनकी पत्नी पुतुल कुमारी 2010 में दिग्विजय सिंह की मृत्यु के बाद 15वीं Lok Sabha के लिए बाई इलेक्शन में बांका से जीती और संसद पहुंची। चौथा, आनंद मोहन, ये 2 बार Lok Sabha चुनाव जीते, एक बार 1996 में तो दूसरी बार 1998 में, दोनों बार शिवहर से ही जीत दर्ज की। जबकि इनकी पत्नी लवली सिंह इनसे पहले ही 1994 में Lok Sabha सांसद निर्वाचित हुई थी। उन्होंने ये जीत वैशाली से दर्ज की थी। पांचवां, सूरजभान सिंह, जो लोजपा के टिकट पे बिहार के बलिया से 2004 में Lok Sabha चुनाव में जीत दर्ज की और सांसद निर्वाचित हुए। बाद में उन्हें मर्डर केस में सजा हो गई, जिसके बाद उनकी पत्नी Veena Devi लोजपा के ही टिकट से 2014 Lok Sabha चुनाव में मुंगेर से सांसद निर्वाचित हुई। छठा, निखिल कुमार, ये 14वीं Lok Sabha में 2004 में निर्वाचित होकर औरंगाबाद से जीत दर्ज की। वहीं उनकी पत्नी श्यामा सिंह उनसे पहले 1999 Lok Sabha चुनाव में औरंगाबाद से ही जीत दर्ज की थी। सातवां, अजीत कुमार सिंह, इन्होंने 14वीं Lok Sabha में विक्रमगंज चुनाव क्षेत्र से जीत दर्ज की। इनकी मृत्यु के पश्चात इनकी पत्नी मीना सिंह 2008 में जीती और इसके बाद ये दोबारा 2014 में 15वीं Lok Sabha के लिए आरा से निर्वाचित हुई। आठवें, पप्पू यादव और Ranjeet Ranjan, ये दोनों और दंपतियों से अलग हैं क्योंकि ये दोनों 2 बार एक साथ सांसद बने और वो भी दोनों बार अलग अलग पार्टी की टिकट पर। 2004 चुनाव में Ranjeet Ranjan ने पहली बार लोजपा के टिकट से सहरसा से जीत दर्ज की, तो वहीं पप्पू यादव ने राजद के टिकट से मधेपुरा से जीत दर्ज की। इस Lok Sabha में एक साथ जीत हासिल करने वाले शायद ये देश के एकमात्र दंपति थे। दोबारा ये कपल 2014 में 16वीं Lok Sabha में एक साथ पहुंचे।
इस बार पप्पू यादव ने राजद के टिकट से मधेपुरा सीट पर जीत दर्ज की, जबकि Ranjeet Ranjan ने कांग्रेस के टिकट पर सुपौल से करीब 60,000 वोट से चुनाव जीता। livecities से शादाब मलिक की रिपोर्ट। देखते रहें हमारा वीडियो, हम देते रहेंगे बिहार राजनीति से जुड़ी जानकारियां। अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ ही Facebook page को लाइक करना ना भूलें।